राश्ट्र प्रथम का संकल्प दिलाकर आपी लोगों ने मुझे दिल्ली भेजा है मैंने लोगसवाग चुनाव के दर्मान आप लोगों को देश वाचियों को एक गारंटी दी थी मैंने कहा था कि तीसरे टम के पहले सौ दिन देश के लिए अभुत्पुर्वफैसले लिए जाएंगे बिते सौ दिनों में मैंने दिन नहीं देखा रात नहीं देखा सौ दिन के एजेंडे को पुरा करने के लिए पूरी ताकत जौँक दे देश हो या विदेश जहां भी जो भी प्रयास करने थे वो किये कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी और आपने देखा होगा पिछले सो दिन में न जाने कैसी कैसी बाते होने लगी इस दोरान मेरा मजाग उड़ाने लगे मोदी का मखोल उड़ाने लगे भाती भाती के तर्क वितर्क बताते रहे मजा लेते थे और लोग भी हरान थे कि मोदी क्या कर रहा है क्यों चूप है इतनी मजाग हो रही है इतना अपमान हो रहा है लेकिन मेरे गुजात के भाईयों भेनों यह सरदार पटेल की भूमी से पैदा हुआ बेटा है हर मजाग हर मखोल हर अपमान को सहते हुए एक प्रार लेकर के सो दिन मैंने आपके कल्यान के लिए देश हित के लिए नीती बनाने और निर्णे लेने में जुटा लए और तय किया था जिनको जितना मखोल उड़ाना है उड़ा दो उनको भी तो मौज आए गिया लेलो लेलो और मैंने तय किया था मैं एक भी जबाब नहीं दूंगा जिस रास्ते पर मुझे देश के कल्यान के मार्क पर चलना है कितने ही प्रकार के हशी मजाग ठीठोरापन होता रहे मैं अपनी इस रा से भटकोंगा नहीं और आज मुझे खुशी है कि उन सब अपमानों को पचाते हुए सौ दिन के इन दिनों में देश के हर नागरिक हर परिवार हर बर्गे के कल्यान की गैरंटी पक्की हो गई है इन सौ दिनों में पन्रा लाग करोड रुपिय से जादा योजनाओं पर काम शुरू हुआ है चुनाओ के दोरान मैंने तीन करोड नए घर बनाने की गैरंटी देश को दी थी इस गैरंटी पर तेजी से काम हो रहा है आज यहां इस कारकम में भी गुजरात के हजारों परिवारों को पक्का घर बिला है कल में जारखंड में था वहां भी हजारों परिवारों को गर दी गए हैं गाम हो या शहर हम सभी को बहतर जिन्दगी जीने के लिए वबस्ताएं जुटाने में लगे हैं गपार में जारों को बाएंगी जारों के लिए भी गए हैं कि अवड़ कि अवड़ परिवा वज़ दिन्दगी परिवारों को ये परिवारों को आवड़ हैं